नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारा YouTube channel Nishchay academy पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में तीन और चार अगस्त का जितना भी महत्वपूर्ण हमारा मध्य प्रदेश का करंट अफेयर्स बन सकता है उसको यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में जो है आप लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे शुरू में यहाँ पर आपको बता देते हैं कि आज का ये जो हमारा वीडियो रहेगा यह किस प्रकार से रहने वाला है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर आज का जो मध्य प्रदेश का करंट अफेयर्स बन सकता है उसको यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद कल के करंट अफेयर्स का एक बार क्विक रिवीजन करेंगे। उसके बाद जनवरी से लगाकर जून 2022 तक का जितना भी महत्वपूर्ण हमने मध्य प्रदेश का करंट अफेयर्स देखा है उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उनको यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। और सबसे लास्ट में पिछले वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर बताएंगे और एक नया क्वेश्चन यहाँ पर आप सभी से पूछा जाएगा। तो इस प्रकार से हमारा आज के मध्य प्रदेश के करंट अफेयर्स का सेशन रहने वाला है। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की और सबसे पहले आज का मध्य प्रदेश का करंट अफेयर्स यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर निकल कर आता है कि कैलिफोर्निया के प्लेस्टेन शहर में 2023 अप्रैल में होने वाली रोबोट्स और तकनीक प्रतिस्पर्धा रोबो गेम्स में किस शहर की टीम भारत का प्रतिनिधित्व करेगी? चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने, उज्जैन, रतलाम, इंदौर या मंदसौर। तो दोस्तों राइट आंसर जो है आपका यहाँ पर बनता है ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर राइट आंसर बन जाता है। तो कैलिफोर्निया के प्ले प्लेसेंटन शहर में 2023 अप्रैल में होने वाली रोबोट्स और तकनीकी प्रतिस्पर्धा रोबो गेम्स में मध्य प्रदेश के इंदौर शहर की टीम भारत का प्रतिनिधित्व आपकी करेगी। तो यह अपने आप में यहाँ पर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होने वाली प्रतिस्पर्धा में पहली बार किसी भारतीय टीम को भागीदारी करने का मौका मिलने जा रहा है। यह, यह तरह से यह रोबोटिक्स ओलंपिक है और जिसमें 50 तरह की विभिन्न गतिविधियां आयोजित की जाएगी। रोबो गेम्स की शुरुआत 2009 में आपकी की गई थी और इंदौर की जो टीम जो कि आपके यहाँ वहां पर भारत का प्रतिनिधित्व करेगी, इसमें ऋषभ नामदेव, ओमकार कशेलकर, पार्थ पवार, मानस उपाध्याय आदि जो है आपके यहाँ पर शामिल है। तो कहीं ना कहीं यह जो है हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बन जाता है। दोस्तों अब यहाँ पर बात आती है इंदौर की, तो इंदौर से जुड़े कुछ फैक्ट जो है आप यहाँ पर याद रख लीजिए। अगर आपसे पूछा जाए कि इंदौर किस नदी के तट पर स्थित है तो दोस्तों इंदौर आपका खान नदी के तट पर स्थित है। अगर आपसे पूछा जाए कि स्वच्छता में स्वच्छता में लगातार पांच बार नंबर वन कौन सा शहर आपका आया है तो दोस्तों वो आपका इंदौर यहाँ पर आया है। अगर आपसे पूछा जाए कि वाटर प्लस घोषित देश का पहला शहर कौन सा है तो दोस्तों वो आपका इंदौर शहर है। देश का एकमात्र ऐसा शहर है जहां पर कि आपको आईआईटी और आईआईएम जो है दोनों देखने को मिलेगा। साथ ही होलकर वंश की राजधानी आपका इंदौर यहाँ पर रह चुका है। इंदौर के इंदौर का जो आपका यहाँ पर खजराना है वहां पर देश का दूसरा गणेश संग्रहालय आपका स्थापित किया जाएगा। तो दोस्तों इसको आपको यहाँ पर अच्छे से याद रखना होगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं कि राज्य स्तरीय नेक सेल द्वारा हरित वसुंधरा अभियान शुरू किया गया। तो क्वेश्चन है कि इस अभियान की यानी कि हरित वसुंधरा अभियान की शुरुआत कहां से की गई है?
तो दोस्तों यहाँ पर जो है चार ऑप्शन है आपके सामने, उज्जैन, रतलाम, इंदौर या मंदसौर। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन है इस अभियान की शुरुआत यानी कि हरित वसुंधरा अभियान, इसकी शुरुआत आपके उज्जैन जिले से होती है। ऑप्शन है यहाँ पर राइट आंसर बनता है। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो उच्च शिक्षा विभाग द्वारा हरित मिशन के माध्यम से युवाओं में पर्यावरण के प्रति जागरूकता और हरियाली के प्रति प्रेम को विकसित करने के लिए एक अनोखी पहल की गई है। उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने अभियान की शुरुआत उज्जैन से की है। हरित वसुंधरा अभियान में महाविद्यालय विद्यार्थियों को प्रतिवर्ष सौ पौधे लगाने के लिए आपका प्रेरित करेगा। यानी कि ये जो आपका यहाँ पर अभियान चलाया जा रहा है, इसमें जो आपके महाविद्यालय है वहाँ प्रतिवर्ष आपको जो है कितने पौधे लगाना है, तो सौ पौधे जो है आपको यहाँ पर लगाने हैं। और प्र, प्रथम वर्ष के विद्यार्थी हरित दूत हरित दूत बनकर महाविद्यालय परिसर में एक पौधा लगाएंगे और अध्ययन काल के दौरान पौधे की देखभाल भी आपके यहाँ पर करेंगे। यानी कि फर्स्ट ईयर का कोई स्टूडेंट है तो उसने आपका पौधा लगा दिया, अगर उसका जो सिलेबस लेता है, जो कोर्स रहता है तीन या चार साल का होता है, तो तब तक जो है वह आपकी उसकी देखभाल करेगा, उसको पानी देना और उसकी कटाई वगैरह अगर आती है तो वह सब करेगा। और उसके बाद क्या होगा, जैसे ही वह आपका पास आउट होता है उस कॉलेज से जो है आपका निकलता है, तो उसके बाद जो आपका प्रथम यानी कि फर्स्ट ईयर में जो आपका छात्र आएगा उसको जो है उसकी जिम्मेदारी आपकी यहाँ पर सौंप दी जाएगी। यानी कि कहीं ना कहीं किसी ना किसी छात्र के पास जो है उस उस पेड़ की, उस पौधे की आपकी यहाँ पर जिम्मेदारी रहेगी, जिससे कि वह पौधा जो है अपना जो जिस आकार में आना चाहता है उस आकार में आपका आ जाए और पूरी तरीके से आपका यहाँ पर विकसित हो जाए। तो दोस्तों यह अपने आप में यह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन जो है हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं कि केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी तथा मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मध्य प्रदेश के किस जिले में 119 किलोमीटर लंबी पांच सड़क परियोजनाओं का शिलान्यास एवं वन वे साइड एम्यूनिटी का लोकार्पण किया है? दोस्तों चार ऑप्शन है यहाँ पर आपके सामने, इंदौर, उज्जैन, रतलाम या जबलपुर। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन है मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में 119 किलोमीटर लंबी पांच सड़क परियोजनाओं का शिलान्यास और वन वे साइड एम्यूनिटी का लोकार्पण भी आपका यहाँ पर किया है। किसने किया है? तो जो हमारे देश के केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री हैं नितिन गडकरी और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान, इनके द्वारा जो है इसका उद्घाटन आपका यहाँ पर किया गया। और इंदौर में तेईस सौ करोड़ रुपए लागत की 119 किलोमीटर लंबी पांच सड़कें परियोजना का शिलान्यास हुआ और वन वे साइड एम्यूनिटी का लोकार्पण भी जो है यहाँ पर केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री के द्वारा आपका किया गया। तो दो क्वेश्चन यहाँ पर बनते हैं हमारे लिए इंपॉर्टेंट के 119 किलोमीटर लंबी सड़क लंबी पांच सड़क परियोजना का शिलान्यास आपका 23 करोड़ की लागत जिसमें आएगी वह आपका कहां पर हुआ है? इंदौर में हुआ है। दूसरा क्वेश्चन बनेगा कि वर्तमान में भारत के केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन है? तो उनका नाम है दोस्तों आपका नितिन जयराम गडकरी। तो यह हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बन जाता है।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि 19वीं विश्व पेचक सिलेट चैंपियनशिप में दिशा रेड्डी ने भारत के लिए कांस्य पदक जीता है, यह मध्य प्रदेश के कौन से जिले से है? दोस्तों चार ऑप्शन है देवास, उमरिया, टीकमगढ़ या इंदौर। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है ऑप्शन है यह जो है मध्य प्रदेश के देवास जिले से आपके बिलोंग करते हैं। तो देख लेते हैं इनसे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो मलेशिया में उन्नीसवीं विश्व पेचक सिलेट चैंपियनशिप आपकी चल रही है। भारतीय दल में मध्य प्रदेश के चार खिलाड़ी शामिल है। देवास की बेटी ने विदेश में आपका तिरंग, तिरंगा लहराया है। दिशा ने मलेशिया में 19वीं विश्व पेचक सिलेट चैंपियनशिप में भारत को पहला पदक दिलाया है और कौन सा पदक इन्होंने यहाँ पर जीता है तो कांस्य पदक ब्रॉन्ज मेडल जो है इनके द्वारा यहाँ पर जीता गया है। तो यह क्वेश्चन भी अपने आप में यहाँ पर इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो दोस्तों यह था हमारे आज के मध्य प्रदेश के करंट अफेयर्स का सेशन। कल के वीडियो में जो हमने करंट अफेयर्स देखा था उसका एक बार यहाँ पर हम क्विक रिविजन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन था कि 31 जुलाई 2022 को मध्य प्रदेश लोक शिक्षण संचालनालय ने राज्य स्तरीय शालेय खेलकूद प्रतियोगिता के वार्षिक कैलेंडर वर्ष 2022-23 में पारंपरिक खेलों को शामिल कर संशोधित कैलेंडर आपका जारी किया है। तो किन पारंपरिक खेलों को यहाँ पर शामिल किया गया? तो मलखंब को आपका शामिल किया है, योगा को शामिल किया है और तलवारबाजी, इन तीनों खेलों को जो है आपके यानी कि जो शाला है यानी कि जो विद्यालय है वहां पर जो आपके वार्षिक खेलकूद होते हैं उनमें जो है इनको शामिल किया गया है। तो यह हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनता है। अगला क्वेश्चन है कि कृषि अवसंरचना कोष एवं सर्वश्रेष्ठ कार्य करने के लिए किस राज्य को दिल्ली में पुरस्कृत आपका किया गया? तो राइट आंसर आपका बनता है हमारे मध्य प्रदेश को यहाँ पर आपका सम्मानित किया गया, उसको पुरस्कृत किया गया है। तो ऑप्शन है मध्य प्रदेश यहाँ पर राइट आंसर बनता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश के कौन से जिले के पांच साल की परिजा खान ने अब तक चौवालीस देशों के 110 शहर घूमकर अपना नाम इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में आपका दर्ज कराया है। चार ऑप्शन है इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर या भोपाल। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन बी ग्वालियर में जो है इन्होंने अपना नाम यहाँ पर दर्ज कराया है। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश के कौन से जिले के खिलाड़ी अर्जुन जूनियर विश्व अर्जुन जूनियर विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे? तो राइट आंसर बनता है यह जो है मध्य प्रदेश के खरगोन जिले से आपके बिलोंग करते हैं। चलिए दोस्तों प्रीवियस मंथ के कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन निकल कर आता है कि मध्य प्रदेश के किस जिले को एजुकेशन हब बनाने की घोषणा की है? चार ऑप्शन है नीमच जिले को, दतिया जिले को, हरदा जिले को या फिर मंदसौर जिले को। तो दोस्तों ऑप्शन सी हरदा जिला यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। तो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान के द्वारा यह घोषणा की गई थी कि मध्य प्रदेश के हरदा जिले को एजुकेशन हब आपका बनाया जाएगा।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आठ मार्च को अंतर, आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। इस दिवस पर मध्य प्रदेश का एक दिन का गृह मंत्री किसे बनाया गया था? चार ऑप्शन है, मीनाक्षी वर्मा, दिशा शर्मा, रमा शुक्ला या आकांक्षा वर्मा। तो दोस्तों राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है मीनाक्षी वर्मा को आठ मार्च अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर मध्य प्रदेश का एक दिन के लिए गृह मंत्री आपका बनाया गया था। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। और अगर आपसे पूछा जाए कि वर्तमान में मध्य प्रदेश के गृह मंत्री कौन है तो उनका नाम है दोस्तों नरोत्तम मिश्रा। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि वर्तमान में हमारे देश के गृह मंत्री कौन है तो उनका नाम है आपका अमित शाह। तो दोनों को आपको यहाँ पर अच्छे से याद रखना है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि आयुष्मान भारत निरामय योजना के क्रियान्वयन में देश का कौन सा आ, कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर रहा है? चार ऑप्शन है मध्य प्रदेश, मिजोरम, पंजाब या तमिलनाडु। तो दोस्तों ऑप्शन है मध्य प्रदेश यहाँ पर हमारा राइट आंसर बन जाता है। आयुष्मान भारत निरामय योजना के क्रियान्वयन में हमारा मध्य प्रदेश पूरे देश भर में आपका प्रथम स्थान पर रहा है। आयुष्मान भारत योजना जो है इसके अंतर्गत जो है आपके पांच लाख रुपए के पांच लाख रुपए की जो है आपकी राशि, पांच लाख रुपए की राशि यहाँ पर मुहैया कराई जाती है। मुहैया मतलब इस प्रकार से दी जाती है कि पांच लाख का स्वास्थ्य का स्वास्थ्य कवर जो है आपको यहाँ पर दिया जाता है। अगर आपके पास आयुष्मान कार्ड बना हुआ है और जिस अस्पताल में, जिस हॉस्पिटल में आयुष्मान कार्ड अगर लगता है, उसका यूज होता है, तो वहां वहां पर जो है आपका पांच लाख तक का आपका जो इलाज है वह आपका मुफ्त में होगा, फ्री तक, फ्री में जो है आपका यहाँ पर होगा। तो यह जो है आयुष्मान भारत योजना है। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश के किस जिले में देश का पहला गो स्तंभ बनाया जाएगा? चार ऑप्शन है, नीमच जिले में, सतना जिले में, देवास जिले में या फिर रीवा जिले में। तो दोस्तों राइट आंसर जो है आपका यहाँ पर निकल कर आता है ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश के देवास जिले में। मध्य प्रदेश के देवास जिले में देश का पहला गो स्तंभ आपका यहाँ पर बनाया जाएगा। तो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यह आपका यहाँ पर बनता है। साथ ही अगर दोस्तों आपसे पूछ लिया जाए कि विश्व का या देश का पहला गो अभ्यारण्य जो है आपका कहां पर बना है, तो दोस्तों यह जो है आपका मध्य प्रदेश का जो इक्यावनवां जिला है जिसका नाम है आगर मालवा, वहां पर जो है इसको आपका बनाया गया है। तो यह भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पर बनता है। सा, साथ ही अगर आपसे पूछा जाए कि गो कैबिनेट, गो कैबिनेट का गठन करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है, तो वह भी हमारा मध्य प्रदेश है। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश सरकार ने रानी दुर्गावती पुरस्कार से किसे सम्मानित किया है? चार ऑप्शन है मुस्कान रावत, कुमारी सारिका ठाकुर, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ऑप्शन है सी यहाँ पर राइट आंसर बनता है, ए और बी दोनों, मुस्कान रावत और कुमारी सारिका ठाकुर, इन दोनों को जो है आपका रानी दुर्गावती पुरस्कार से आपका सम्मानित किया गया। तो ऑप्शन सी यहाँ पर हमारा राइट आंसर बन जाता है। चलिए दोस्तों पिछले वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा था उसको यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन था कि देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट मध्य प्रदेश में कहां स्थित है? चार ऑप्शन है ग्वालियर, इंदौर, भोपाल या सागर। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन बी, या जो है मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी, मध्य प्रदेश की खेल राजधानी इंदौर में आपका यहाँ पर स्थित है। इसका राइट आंसर यहाँ पर नीतू सिंह बाथम इन्होंने जो है बहुत बढ़िया आंसर यहाँ पर दिया है। इंदौर में जो है यह आपका स्थित है। इंदौर में प्रदेश का पहला शासकीय दंत चिकित्सा भी जो है आपका स्थित है। इंदौर में मध्य इंदौर में प्रदेश का पहला अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट जो है आपका स्थित है और यहाँ से पहली अंतर्राष्ट्रीय उड़ान जो है 2019 में दुबई के लिए आपकी रवाना हुई थी। इंदौर में प्रदेश का पहला सूखा बंदरगाह भी स्थित है। मांगला जो है आपका मांगला में स्थित है और दूसरा कहाँ पर है तो पालम पालनपुर सॉरी मालनपुर गोहद में यह आपका स्थित है। शिरपुर तालाब भी आपका स्थित है, जिसे अभ्यारण्य भी आपका यहाँ पर कहा जाता है। राजवाड़ा की नींव तुकोजी राव ने आपकी रखी थी। राजवाड़ा कहाँ पर है आप सभी जानते हैं, इंदौर में जो है ये आपका यहाँ पर स्थित है। तो इंदौर से जुड़ी कुछ जानकारी याद रखनी है। यहाँ पर तिकेश्वरी के द्वारा भी जो है राइट आंसर दिया गया, जाहिद खान राइट आंसर दिया है, अमन वर्षा, अनिल मुजालदर, रितु ठाकुर, राकेश सेन और रवि मीणा, इन्हें सभी के द्वारा बहुत बढ़िया आंसर राइट आंसर यहाँ पर आपका दिया गया। तो अगर आपसे पूछा जाए कि देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट जो है आपका कहाँ पर स्थित है, तो दोस्तों यह आपका इंदौर में स्थित है। इससे जुड़ा हुआ एक फैक्ट आपको और यहाँ पर याद रखना है कि प्रदेश का पहला अंतर्राष्ट्रीय, प्रदेश का पहला हवाई अड्डा है या मध्य प्रदेश का पहला एयरपोर्ट जो कि आपका सौर ऊर्जा से संचालित होता है, सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला देश का पहला, सॉरी मध्य प्रदेश का पहला जो आपका हवाई अड्डा है वह कौन सा है, तो वो आपका देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट जो है यह आपका मध्य प्रदेश का पहला ऐसा एयरपोर्ट है जो कि आपका सौर ऊर्जा से संचालित तो होता है। तो दोस्तों इसको भी आपको यहाँ पर अच्छे से याद रखना है। आज का क्वेश्चन जिसका जवाब आप सभी को कमेंट करके बताना है कि भारत में सबसे बड़ा किला कौन सा है। चार ऑप्शन है, लाल किला, ग्वालियर का किला, जामा मस्जिद या रीवा के महाराजा का किला। तो दोस्तों इसका जो भी सही जवाब हो, जो भी राइट आंसर हो, आप सभी को जो है हमें यहाँ पर कमेंट करके बताना है। और जिन लोगों का यहाँ पर राइट आंसर आएगा उनका आंसर कल के वीडियो में आज की तरह ही उनके नाम के साथ डिस्कस किया जाएगा। तो दोस्तों यह था हमारे आज के मध्य प्रदेश के करंट अफेयर्स का सेशन। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके रखिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।